नमस्कार, आप देख रहे हैं darsh news. मैं हूं आपके साथ रितेश शर्मा। भारतीय टीम और साउथ अफ्रीका के बीच खेला गया टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 का फाइनल मुकाबला काफ़ी रोमांचक रहा। भारतीय टीम ने 177 रनों का टारगेट दिया था, जिसके जवाब में अफ्रीकी टीम एक सौ उनहत्तर रन ही बना सकी और खिताब गंवा दिया और इस तरह भारत ने ट्रॉफी अपने नाम की। इस मैच में भारतीय कप्तान rohit sharma ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया था। टीम इंडिया के T twenty world cup champion बनते ही एक तरफ जहां फैंस खुशी से झूम रहे थे, वहीं दूसरी ओर rohit sharma और virat kohli जैसे दिग्गज खिलाड़ियों ने रिटायरमेंट का ऐलान कर फैंस को हैरान कर दिया है। पहले virat kohli ने प्लेयर ऑफ द मैच का अवार्ड लेते हुए अपने संन्यास की घोषणा की और फिर इसके बाद rohit sharma ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद टी ट्वेंटी फॉर्मेट को अलविदा कह दिया है। इन दोनों दिग्गजों के रिटायरमेंट के बाद तरह-तरह के रिएक्शन भी सामने आ रहे हैं। इस कड़ी में टीम के उपकप्तान Hardik Pandya ने भी दिल खोलकर अपनी बात कही है। उन्होंने कहा है कि हम सब इन दोनों दिग्गजों को मिस करेंगे, मगर हम उन्हें इससे बढ़िया फेयरवेल नहीं दे सकते थे। Hardik Pandya का एक वीडियो भी पोस्ट किया गया है। इस वीडियो में वो कहते नजर आ रहे हैं, 2026 में अभी बहुत समय है, मैं रोहित और विराट दोनों के लिए बहुत खुश हूँ। भारतीय क्रिकेट के दो दिग्गज इसके पूरी तरह हकदार थे। इतने सालों तक उनके साथ खेलना बहुत शानदार रहा। हम सभी उन्हें याद करेंगे, लेकिन साथ ही ये सबसे अच्छी विदाई है जो हम उन्हें दे सकते हैं। rohit sharma के टी ट्वेंटी इंटरनेशनल रिटायरमेंट के बाद Hardik Pandya को पूर्ण रूप से टी ट्वेंटी टीम की कप्तानी मिल सकती है। rohit sharma की गैर मौजूदगी में पिछले साल Hardik Pandya ने ही टीम की जिम्मेदारी संभाली थी। वहीं इस वर्ल्ड कप में वो टीम के उप कप्तान भी थे। rohit sharma ने अपने T twenty international captaincy career का अंत 50वीं जीत के साथ किया है। वो इस फॉर्मेट में बतौर कप्तान जीत का अर्धशतक लगाने वाले पहले कप्तान बने हैं। उनके बाद इस लिस्ट में पाकिस्तान के कप्तान बाबर आजम हैं, जिन्होंने अपने कार्यकाल में टीम को 48 मैच जिताए हैं। हर किसी क्रिकेटर की ख्वाहिश होती है कि वो दुनिया भर में अपना नाम बनाए। अगर बल्लेबाज है तो रनों का अंबार लगाए, गेंदबाज है तो सबसे ज़्यादा विकेट चटकाए, मगर एक क्रिकेटर का करियर तब तक अधूरा है जब तक उसके पास कोई ट्रॉफी नहीं है। rohit sharma और virat kohli ने 29 जून को बारबाडोस में टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 का खिताब जीता। इस सूखे को भी खत्म नहीं किया। ऐसा नहीं है कि इन दोनों दिग्गजों ने इससे पहले ट्रॉफी नहीं जीती हो। Rohit 2007 T twenty world cup winning team का हिस्सा रहे हैं, तो virat kohli ने वर्ल्ड कप का खिताब जीता है। मगर तब ये दोनों ही खिलाड़ी काफ़ी युवा थे और तब उनके खिताब जीतने के मायने वो नहीं थे जो अब टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जीतने के बाद हैं। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का ये खिताब rohit sharma और virat kohli के लिए काफ़ी खास है, क्योंकि ये उनकी इस, इस मेहनत का इनाम है जो इन्होंने पिछले कई सालों में किया है। rohit sharma और virat kohli ने टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की ट्रॉफी जीतने के बाद इस फॉर्मेट को अलविदा कहा है। इसी के साथ कोच Rahul Dravid का भी टीम इंडिया के साथ कार्यकाल समाप्त हो गया है। ऐसे में इन तीनों दिग्गजों की विदाई को लंबे समय तक याद रखा जाएगा। rohit sharma, virat kohli और Rahul Dravid की इस विदाई को क्रिकेट जगत में एक युग का अंत बताया जा रहा है। virat kohli के 2021 में कप्तानी छोड़ने के बाद rohit sharma ने बतौर कप्तान टीम का कार्यभार संभाला था। वहीं Rahul Dravid हेड कोच के रूप में टीम से जुड़े थे। फिलहाल इस खबर में इतना ही है। darsh news के साथ बने रहें। अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लें। धन्यवाद।